मध्य प्रदेश में बार बार शराबबंदी की मांग को लेकर उठ रही आवाजों पर प्रदेश के वाणिज्य मंत्री jayant malliya की कुछ अलग ही दलील है। विधानसभा में जीतू पटवारी द्वारा पूछे गए सवाल के जवाब में jayant malliya ने शराब के पक्ष में कई बातें कही हैं। प्रदेश में शराब से होने वाली आय छह सालों में दोगुनी हो गई है। jayant malliya ने यह भी कहा कि यदि शराबबंदी की गई तो मध्य प्रदेश में रहने वाले आदिवासियों की भावनाएँ आहत होंगी, जिसको लेकर बीजेपी ने सफ़ाई दी है। बीजेपी प्रवक्ता deepak vijayvargiya ने कहा कि अचानक से प्रदेश में शराबबंदी करना संभव नहीं है। उन्होंने कहा कि जहां जहां भी शराबबंदी हुई है, वहाँ असफल रही है और वहाँ दूसरे अपराध भी बढ़े हैं।
देखिए, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पिछले इकहत्तर वर्षों में देश में कई राज्यों में शराबबंदी हुई, लेकिन कमोबेश असफल ही रही है। जहां शराबबंदी की घोषणा हुई वहां राजस्व का नुकसान होना तो अपनी जगह है, अवैध शराब की बिक्री बढ़ी, दूसरे अपराध बढ़े, सामाजिक आर्थिक दोनों तरह के अपराध बढ़े। लिहाजा इस संबंध में जब भी हम आगे बढ़ेंगे, हमारी सरकार आगे बढ़ेगी तो जन जागरण के जरिए आगे बढ़ेगी।
वहीं इस बयान को लेकर कांग्रेस ने इसकी निंदा की है। कांग्रेस के प्रवक्ता bhupedar gupta ने कहा कि आदिवासियों के लिए जंगल में खुद की शराब बनाने का अलग कानून है, लेकिन बीजेपी इसको मुद्दा बनाकर झूठ फैला रही है।
जो गली गली में प्रदेश में शराब बिक रही है, ये क्या आदिवासियों के लिए बिक रही है? आदिवासियों के लिए जो है जंगल में अपनी खुद की शराब बनाने की आज़ादी, उसका अलग कानून है। तो झूठ बोलते हैं और भ्रम फैला रहे हैं प्रदेश की जनता में। शराबबंदी का अर्थ ये थोड़ी है, उसके लिए अलग कानून बना हुआ है और उस कानून के तहत वो अपनी जो है छः सात बोतल जो भी जो जिसको महुआ की शराब कहते हैं वो बनाने का उनको अधिकार है, खुद बनाने का अधिकार है। वो डिस्टिलरी की शराब पीता है क्या? वहाँ तो बेचना भी प्रतिबंधित है। अगर आदिवासी लोगों के ना की भावनाओं का ख्याल करके सरकार जो है दर, दर, शराबबंदी नहीं कर रही है, तो आदिवासी क्षेत्र में तो शराब की दुकान खोलना भी अवैध है। तो सरकार वहाँ पे क्या ये ये डिस्टिलरी की दारू बिकवा रही है? अगर बिकवा रही है तो ये जो है अपराध कर रही है, भ्रष्टाचार कर रही है। ये पूरी तरह से माफियाओं की गिरफ्त में है ये सरकार। दो लाख करोड़ रुपए के बजट में मात्र सात हजार आठ हजार करोड़ रुपए की रेवेन्यू जो है शराब से आती है। चार परसेंट रेवेन्यू को के नाम पर अगर आप पूरे मध्य प्रदेश को शराबी और नशैला बनाने के लिए तैयार हैं, तो ये सरकार जो है भावनाओं के नाम पर इस प्रदेश की जनता के साथ धोखा कर रही है।
भोपाल से EMSTV के लिए कैमरामैन आकाश परागी के साथ आकाश सोनी की रिपोर्ट।